हेलो गाइस, तो आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं नई प्लेलिस्ट और इस प्लेलिस्ट का नाम होगा problem solving with Python. तो आज से हम लोग स्टार्ट करेंगे Python के, Python का यूज़ करके हम लोग सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करते हुए जाएंगे। हम बेसिक लेवल से स्टार्ट करेंगे और डिफ़िकल्टी लेवल तक लेके जाएंगे क्वेश्चन को धीरे धीरे सॉल्व करते हुए। तो आज पहला हमारा वीडियो है और इस वीडियो में हम लोग स्टार्ट करेंगे addition of two given numbers, यानी कि दो नंबर्स कोई भी हमें दे, हमें उसका एडिशन करके उसे रिटर्न करना है। तो ये बहुत ही बेसिक प्रोग्राम है। तो हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं तो स्टार्ट से स्टार्ट करेंगे, तो इसलिए मैं स्टार्ट कर रहा हूँ। तो अगर अभी तक Like and share नहीं किए हो तो कर देना और Subscribe भी कर देना। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग लेते हैं नंबर वन इक्वल टू, नहीं दो नंबर हमें लेना है यूज़र से। तो पहले लेते हैं इनपुट, इनपुट ले लेते हैं हम लोग इंटर नंबर वन, नंबर वन ले लिए। तो देखो नंबर वन जो है इनपुट हमेशा हमें स्ट्रिंग देगा, तो हमें इंट में टाइप कन्वर्जन भी इसका करना पड़ेगा। तो हम लोग इसका कन्वर्जन कर दिए। हम लेंगे नंबर टू, इसी को मैं कंट्रोल डी कर देता हूँ, ये कॉपी हो गया। नंबर टू भी ऐसे ही आ गया। अब हमें क्या करना है, अगर हम लोग किसी क्वेश्चन को एक डिफाइंड तरीके से करना चाहते हैं, मतलब वेल फॉर्मेटेड तरीके से करना चाहते हैं, तो एक फंक्शन बना लेते हैं एडिशन का, A double D I addition का फंक्शन बना लेते हैं। उसमें दे देंगे number one comma number two, right. अब नंबर वन नंबर टू यहाँ से हम लोग देंगे, यहाँ से हम लोग इसे कॉल करेंगे, एक रिजल्ट वेरिएबल ले लेंगे, इसमें से कॉल कर देंगे addition number one comma number two, right, number one comma number two को कॉल करेंगे। और जैसे ही यहाँ पे मतलब कॉल होके जाएगा तो यहाँ पे जो नंबर वन नंबर टू हम लोग लिए हैं वो इसमें चला जाएगा। और नंबर वन नंबर टू आते ही हम लोग यहाँ से रिटर्न कर देंगे। रिटर्न क्या करता है सिंपल से, ये जो भी हम लोग को प्रिंट करना है हम लोग उसे रिटर्न कर देंगे, वो यहाँ पे आ जाएगा, इस वेरिएबल में आ जाएगा। बस इतना ख्याल रखना। तो हम लोग इसे देना चाहते हैं number one plus number sorry number two, number two. तो अब देखो अभी क्या करेगा, सिंपल से नंबर वन नंबर टू का एडिशन करके इसमें दे देगा। तो अब हम लोग इसे सिंपल से प्रिंट कर देते हैं, प्रिंट आर ई एस। देखो हमारे पास रिजल्ट आ जाएगा। नंबर वन में फाइव दे देते हैं, इसमें सिक्स दे देते हैं, देखो इलेवन नंबर आ गया। तो ये हमारा एडिशन का प्रोग्राम हो चुका है। तो थोड़ा हम लोग इसे अच्छे तरीके से कर देते हैं। तो हम लोग यहाँ करते हैं the addition of number one and number two equals to this. अब देखो ये जो करली ब्रेसेस है ये काम क्या करता है, ये हम लोग फॉर्मेट में यूज़ करते हैं। इसका फॉर्मेट सिंपल से क्या करता है, किसी भी स्ट्रिंग के अंदर अगर हमें बीच में कोई वैल्यू डालनी हो, वैल्यू लगानी हो, या तो एक ऑप्शन है हमारे पास कि हम लोग एडिशन करें, इसे यहाँ से कट कर दें, फिर प्लस करके फिर वेरिएबल लिखे, फिर प्लस करें।
तो फॉर्मेट हमें एक मेथड देता है जिससे हम लोग आराम से कहीं भी स्ट्रिंग के अंदर बीच में करली ब्रेसेस लगा के डॉट फॉर्मेट करके यहाँ पे वेरिएबल्स दे देंगे और वेरिएबल्स लाइन से देंगे, जिस लाइन से हम लोग यहाँ पे बनाए रहेंगे। तो हम लोग चाहते हैं पहले वाले में नंबर वन आए, कॉमा नंबर टू आए, फिर रिजल्ट आ जाए। अब देखो हम लोग इसे प्रिंट करते हैं, मतलब रन करते हैं, फाइव दे दिया मैं और टेन दे दिया, तो देखो दोनों का आ गया the addition of five and ten equals to fifteen. तो ये हमारा आज का पैटर्न, मतलब आज का प्रोग्राम हो गया। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग नए प्रॉब्लम के साथ आएंगे। तो प्रॉब्लम अभी तो कुछ बेसिक सी प्रॉब्लम रहेंगी, आठ दस प्रॉब्लम्स, उसके बाद थोड़ी डिफिकल्टी लेवल की प्रॉब्लम स्टार्ट होंगी। Okay, thank you.